हेलो फ्रेंट्स मैं अनामिका मेरे किसिग में आप से ही का श्वागत है फ्रेंट्स मैं आज साउथ की रेश्पी लेकर आई हूँ जिसे हम कर्ड राइस करते हैं कर्ट राई शाउथ ही रेश्पी है पड़ ये इतना हेल्थी और टेस्टी है कि हर जगह ही से बनाया जाने लगा है तो फ्रेंड्स इस रेश्पी को आप जरूर ट्राई किजिए ये बनाने में बहुत ही इजी है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है तो फ्रेंज इस रेश्पी को आप ज़रूर ट्राइ किजिए और मेरी सेटर को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर किजिए कर्ड राइस बनाने के लिए हमने जो इंग्रेडियन्स लिया है, वो है दो शोगराम राइस जिसे हमने वायल करके इस्टेन कर लिया है दो शोगराम कर्ड, करी पत्ता, उरत की दाल, चना दाल, राइ यानि की मस्टर शेट, जीरा, नमक, हीन, तेल और धनिया पत्ता जिसे हमने धोके बारिक काट लिया है तो सबसे पहले हम एक बड़ा सा बॉल लेंगे और बड़े बॉल में हम ये राइस को डाल लेंगे तो कर्ड राइस के लिए राइस जो है वो थोड़ा सा शॉप्ट ही वायल किया जाता है अब हम इसमें क्या करेंगे दही को भी मिक्स कर देंगे और इसे हम आधा मिनट तक चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देंगे राइस को हमने कर्ड के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम गैस के दरफ चलेंगे कर्ड राइस को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम गैस के दरफ चलेंगे तो गैस पे हमें टाइप पैन रखेंगे और गैस को आपन कर लेंगे पैन अच्छे से गड़म हो चुका है अब हम इसमें एक चमच तेल डालेंगे और तेल को हम गड़म होने देंगे तेल गड़म हो चुका है अब हम उसमें तड़का डालेंगे तो हमने मस्टर्ड शीट डाला जीरा चना दाल और इसे हम अच्छे से भून लेंगे इसे जलने नहीं देना है जस इसकी कचापन दूर करने है तड़का अपना तयार हो गया है अब हम इसमें डालेंगे कड़ी लिव्स कड़ी लिव्स डालके इसे हम चला लेंगे इसमें हम डालेंगे वन पिंच हींग इसे भी हम डाल लेंगे और अच्छे से चला लेंगे अब हम इसमें डालेंगे राइस जिसे हमने कड़ के साथ मिक्स कर लिया था तर्के में हम ये राइस को डाल लेंगे तड़के के साथ मिक्स कर लिया है अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुशार नमक तो नमक को हम ऐसे फैलाते हुए डालेंगे और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे नमक भी मिक्स हो चुका है अब हम इस पे डालेंगे फ्रेस कटा हुआ धनिया पत्ता यह आउप्चनल है तेकिन इसे टेश्ट बहुत बढ़िया आता है आप चाहें तो इसे स्किप भी कर शकते हैं इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह अपनी कर्ड राइस बन चुकी है अब हम इस के फ्लेम को आफ कर लेंगे अब हम राइस को एक प्लेट में निकाल लेंगे कर्ड राइस बनकर तयार है यह खाने में बहुत ही टेश्टी और हेल्दी होता है और बहुत जल्दी बन जाता है तो फ्रेंग्स इस रेश्पी को आप जड़ो ट्राइ कीजिए अगर आज की मेरी यह कर्ड राइस की रेश्पी आपको अच्छी लगी हो तो मेरी चैनल को लाइक कीजिए शेब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमिन करना मत भूली धन्यवाद